मंत्री महोदय, Model school होने से मॉडल शिक्षा स्थापित नहीं हो जाएगा।
हम्म। हाँ। कैसे?
जो शिक्षक खुद ही संतुष्ट नहीं है, उनके खुद ही सैलरी से उनके बच्चे का लालन पालन नहीं हो पा रहा है, तो आप बताइए कि कितने मन से वो शिक्षा प्रदान करते होंगे स्कूलों में।
हम्म। हाँ। हाँ।
कि आपके वर्तमान शिक्षा मंत्री ने अपनी नाराजगी निराशा प्रकट किया है, आप लोगों के सामने प्रकट किया है कि वर्ग संचालन करा दे, प्रायोगिक कक्षाएं करा दे।
हम्म। हाँ। जी। नहीं हाँ करा दीजिए। हाँ।
इसका मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं वर्ग संचालन नहीं होती है, उसकी ओर इशारा है शिक्षा मंत्री का।
हम्म। अच्छा। हम्म।
प्रायोगिक कक्षाएं नहीं चल रही है, तभी तो ऐसा उन्होंने बयान दिया।
हाँ।
शिक्षक बनाने के नाम पर एक जो है सो कोरम पूरा किया जा रहा है।
हम्म।
नियोजन शिक्षा परंपरा को समाप्त कीजिए और जिस तरह से पंद्रह साल पहले लालू जी और राबड़ी जी के शासनकाल में अस्थायी शिक्षक की नियुक्ति होते आया है, उस इतिहास को दोहराने की जरूरत है।
हाँ।
आपको अपने माता जी और पिताजी के कदमों पर चलने की जरूरत है और वो सारे चीजों को अपनाने की जरूरत है और नियोजन शिक्षा नीति को समाप्त करते हुए अस्थायी शिक्षक स्कूलों में देने की जरूरत है।
हाँ। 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 बिहार में बिहार के जो नए नए उप मुख्यमंत्री बने तेजस्वी यादव, उन्होंने कहा है कि हर जिले में एक Model School खोला जाएगा, एक जिला में एक Model School. और उसके अलावा आपको याद होगा कि जब लालू प्रसाद यादव की सरकार थी, नब्बे में बनी, तो कहा गया कि चरवाहा विद्यालय भी खोला जाएगा, पढ़ाई भी होगी और बच्चे वहाँ पशु भी चराएंगे। लेकिन शिक्षक की क्या स्थिति है, आए दिन गर्दनी बाग लोग धरना देते हैं, सड़कों पर मार खाते हैं, फिर पहुंचते हैं, चाहे वो अतिथि शिक्षक हो, नियोजन वाले हो या नियोजित हो। हमारे साथ एक नेताजी हैं शिक्षक संघ के, क्या नाम बताया सर?
नरेंद्र यादव
नरेंद्र यादव हमारे साथ हैं। शिक्षक का जो भी मामला होता है ये देखते हैं, इसलिए इनसे बात करना जरूरी है क्योंकि शिक्षा का बात है। एक जिला एक Model School चल जाएगा सर काम?
जी। देखिए, हम तो कहते हैं कि स्वागत है शिक्षा मंत्री महोदय ने जो बयान दिया Model School का, लेकिन सवाल उठता है कि मंत्री महोदय Model School होने से मॉडल शिक्षा स्थापित नहीं हो जाएगा।
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ। कैसे होगी बताइए आप?
जब तक मॉडल शिक्षक नहीं लाएंगे आप, अब इन नियोजित शिक्षकों के भरोसे, इन अस्थायी शिक्षकों के भरोसे मॉडल की बात करेंगे, दिल्ली मॉडल की बात करेंगे।
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ। हाँ।
क्योंकि देखिए, नियोजित शिक्षक में भी सभी योग्य शिक्षक हैं, क्योंकि आपने ही उनको बहाल किया है, इसलिए उस पर सवाल नहीं उठाया जा सकता है।
हम्म। हम्म। हाँ।
लेकिन जो शिक्षक खुद ही संतुष्ट नहीं है, उनके खुद ही सैलरी से उनके बच्चे का लालन पालन नहीं हो पा रहा है, तो आप बताइए कि कितने मन से वो शिक्षा प्रदान करते होंगे स्कूलों में।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
आज तो जीता जागता उदाहरण है कि आपके वर्तमान शिक्षा मंत्री ने अपनी नाराजगी, निराशा प्रकट किया है, आप लोगों के सामने प्रकट किया है कि वर्ग संचालन करा दे, प्रायोगिक कक्षाएं करा दे।
हाँ। हम्म। हाँ। जी। नहीं, हाँ, करा दीजिए। हाँ।
इसका मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं वर्ग संचालन नहीं होती है, उसकी ओर इशारा है शिक्षा मंत्री का।
हम्म। अच्छा। हम्म।
प्रायोगिक कक्षाएं नहीं चल रही है, तभी तो ऐसा उन्होंने बयान दिया।
हाँ। अच्छा।
आखिर चल क्यों नहीं रही है, कैसे चलेगी?
हम्म। भाई बताइए आप।
जब शिक्षक ही रोड पर रहेंगे।
हाँ।
हम तो कहेंगे शिक्षा मंत्री से, तेजस्वी जी से कहेंगे कि पंद्रह साल में अग्निवीर के पार्टी से जो अलायंस था नीतीश जी का, वह शिक्षा नीति को दफन कीजिए, नियोजन शिक्षा परंपरा को समाप्त कीजिए और जिस तरह से पंद्रह साल पहले लालू जी और राबड़ी जी के शासनकाल में अस्थायी शिक्षक की नियुक्ति होते आया है, उस इतिहास को दोहराने की जरूरत है।
क्या नीति अपनाना चाहिए आप बताइए। हाँ। हम्म। हाँ।
आपको अपने माता जी और पिताजी के कदमों पर चलने की जरूरत है और वो सारे चीजों को अपनाने की जरूरत है और नियोजन शिक्षा नीति को समाप्त करते हुए अस्थायी शिक्षक स्कूलों में देने की जरूरत है।
हाँ। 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 हाँ।
मॉडल एक नहीं स्कूल मंत्री जी, मैं आपको पूरे के पूरे भरोसा देता हूं कि अगर अस्थायी शिक्षकों की आप नियुक्ति करते हैं, चाहे वो जिस प्रक्रिया के तहत लाएं, पूरे बिहार के स्कूल मॉडल स्कूल के रूप में हो जाएंगे।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। ठीक है, एक, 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 हम आपको टोकेंगे। आज ही के पेपर में लिखा हुआ है कि प्राथमिक स्कूल में इकतालीस हजार शिक्षकों की भर्ती हो सकती है, तो क्या पहले से पांचवीं तक के पढ़ने के लिए भी हमारे यहाँ शिक्षक नहीं है?
निश्चित नहीं है, इसमें कोई दो मत नहीं है।
हाँ। हाँ।
क्योंकि शिक्षक बनाने के नाम पर एक जो है सो कोरम पूरा किया जा रहा है।
हम्म।
शिक्षक राष्ट्र का निर्माता होता है, शिक्षक बन पहले भी बनते आए हैं और आप शिक्षकों को ही भूखे रख रहे हैं।
जी। हम्म। हाँ।
जो शिक्षक नौकरी में है, बन चुके हैं नियोजित शिक्षक, वो भी रोड पर हैं और जो शिक्षक बनने वाले वो भी रोड पर हैं।
हम्म। हाँ। हाँ।
ये कैसा इतिहास है, कैसा परंपरा है पंद्रह साल का।
हाँ, ठीक है, आप आरजेडी से जुड़े हुए हैं, पता चला हमको, तो क्या आप, आप क्या सलाह देंगे ये बताइए।
देखिए, मैं राष्ट्रीय जनता दल मैं राष्ट्रीय जनता दल के उप मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री को स्पष्ट रूप से उनसे मांग भी करता हूं, आग्रह भी करूंगा कि आप लोग अपने राष्ट्रीय जनता दल के पुराने इतिहास को दोहराएं, नियोजन नीति को समाप्त करें, पूर्ण शिक्षक अस्थायी शिक्षक की नियुक्ति करें, पूर्ण वेतनमान वाले शिक्षकों की नियुक्ति करें।
हाँ। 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 हम्म।
आप क्वालिटी एजुकेशन की बात करते हैं तो क्वालिटी टीचर की भी बात करनी पड़ेगी।
हाँ।
और जो अतिथि शिक्षक पूरे ट्रेंड हैं, चार साल से आपके प्लस टू विद्यालय में पढ़ा रहे हैं, उनके बारे में भी आपका सोचना कर्तव्य है।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
एक तरफ भर्ती की बात करते हैं और एक तरफ सचिवालय में बैठे हुए शिक्षा विभाग के महकमा उनको रोज के रोज नौकरी से हटा रहे हैं।
हाँ। हाँ।
परसों भी जहानाबाद में फरहान आज की नौकरी गई, बेतिया में सोनी का गई, तो रोज के रोज शिक्षकों की नौकरी जा रही है और एक तरफ आप रोजगार की बात कर रहे हैं। तो कृपया करके मंत्री महोदय और उप मुख्यमंत्री महोदय, शिक्षा विभाग में के सरकारी मुलाजिमों से पूछिए कि इस तरह की बात से आपको रूबरू क्यों नहीं कराते हैं। एक बात और कहना चाहूंगा कि शिक्षा विभाग के अंदर डिप्टी डायरेक्टर, असिस्टेंट डायरेक्टर के पद पर जो रिटायर लोग बैठे हुए हैं, जो युवाओं शिक्षकों को गाली देने का काम करते हैं सचिवालय जाने पर, उनको अविलंब हटाया जाए।
हाँ।
एक तरफ बेरोजगारी है और दूसरे तरफ सरकार रिटायर लोगों को वो अनुबंधित रखकर नौकरी देने का काम कर रहा है और युवाओं को प्रताड़ित करने का काम वो अफसर कर रहा है।
ठीक है, एक अतिथि शिक्षक के बारे में आप बता रहे थे,
अतिथि शिक्षक निश्चित तौर पर 2011 से 18 तक बिहार के पूरे प्लस टू के विद्यालय में विज्ञान शिक्षक नहीं थे, बच्चे विज्ञान नहीं जानते थे।
हर जगह ही परेशान है अतिथि शिक्षक। हाँ। हाँ।
प्रायोगिक कक्षाएं की जो बात हो रही है वो प्रायोगिक जो है सो लैब में ताला जकड़ा हुआ था, तो अतिथि शिक्षक आया और अतिथि शिक्षक ने विज्ञान विषयों को पढ़ाया, प्रायोगिक कक्षाएं संचालन किया। और सभी ट्रेंड हैं, जब सभी अनुभवी हैं तो आप उनको स्थायी देने में क्या दिक्कत है, उनको दक्षता लेके कर दीजिए।
हाँ।
जब पाँच साल से आपके यहाँ सेवा दे रहे हैं तो पुनः ओपन एडवर्टीजमेंट में कैसे जाएंगे, फिर से नए विज्ञापन में कैसे जाएंगे? इसीलिए उनके अनुभव को ख्याल रखते हुए, उनको दक्षता का प्रावधान करते हुए, जिस तरह से आप नियोजित शिक्षकों की दक्षता का प्रावधान किया और वेतन वृद्धि की बात करते हैं, उसी तरह उनके लिए भी दक्षता का प्रावधान लाकर अस्थायी देने का काम करें। शिक्षक दिवस के मौके पर उन्हें सौगात देने का काम करें। और स्टेट और सीटेट अभ्यर्थियों से मेरा आग्रह होगा कि आप जल्दबाजी में ना पड़े, अग्निवीर की तरह शिक्षा वीर मत बने, आप अस्थायी शिक्षक नियुक्ति की मांग करें, भले ही जो है एक दो महीने क्यों नहीं लेट हो जाए विज्ञापन में।
ठीक है, तो आपने शिक्षकों की समस्या सुनी और जो मंत्री जी हैं बार बार कह रहे हैं कि नया मॉडल लाएंगे, नया स्कूल बनाएंगे, लेकिन जब तक बेसिक समस्या ये थी जो इन्होंने बताया वो बेसिक समस्या है। फिलहाल Janta Junction आप देख रहे हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।